इतनी बड़ी डंडी लेके जा रही हूँ बंदर को डराने के लिए, हालांकि मैं खुद डर सकती हूँ। बंदर कपड़ों से खेल रहा है, ये खबर मिली हमें और ये सच है। ये ये देखो, तुम्हारी ना मैं टांग तोड़ दूंगी, ऐसा मैं सिर्फ कह सकती हूँ क्योंकि बस की तो है नहीं तोड़ना, है ना। ये लो भाई दुपट्टा। शीरो, क्या तुम शिनचैन वाले शीरो हो? नहीं हो। आ, कितना प्यारा है। वहाँ ना चंदा के नाम पे जिक्र हो रहा है। चंदा का स्कूल पे नाम है चाय निका, तो बच्चे कह रहे हैं चाय में निका। तो <laughs> आपको क्या लगता है चाइनिका का मतलब? मम्मी चाइनिका का मतलब क्या होगा?
चाइनीज।
<laughs> चाइनीज। अब बच्चों के पास जा रही हूँ क्योंकि मुझे कंटेंट मिल रहा है। ओके सो हेलो हाय नमस्कार मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप? तो शाम के बज रहे हैं लगभग लगभग सात और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो बात है ऐसी कि ब्लॉग शुरू कर रहे हैं हम, पीछे से मम्मी करिए
मैं कहना चाह रही हूँ इसको थोड़ा ना
बूंदा बांदी हो रही है और मैं बच्चों के पास जा रही हूँ और वहाँ पे चंदा जिसका स्कूल में नाम है चाय निका, उसके नाम पे जिक्र हो रहा है।
देखना है।
Let me show you.
सबसे पहले मुझे कैप्चर हो रहा है।
सबसे पहले <laughs> मैं तेरे लिए आई हूँ चाय निका।
है देखो कितना अच्छा नाम है मेरा।
<laughs> मेरा भी अच्छा है जिसका कोई मतलब ही नहीं है। पता है जो अभी भी बहुत सारे लोगों को क्या लगता है पता है मेरा नाम, मुझे कई बार लोग चिढ़ाते हैं, जैसे कॉलेज में स्कूल पे भी ऐसे कोहनी दिखाते हैं, फिर कहते हैं हाय कोनी।
नहीं नहीं ना तो
<laughs> तेरे साथ भी हुआ कभी ऐसा? नहीं हुआ? तुम लोग के पास तो नॉर्मल से नाम है।
चुपचाप रहो तुम।
दीपाली, दीप में से पाली तब दीपाली।
मैं कुछ भी दीप में से पाली दीपाली।
मैंने दिखा बिगाड़ दूं मैंने
ये कौन है नया इंसान दिख रहा है मुझे?
शांतनु, ये मेरा मेरा इसका भाई हूँ।
शान का तू शान
शान का तो शांतनु या शांतनु?
शांतनु।
शांतनु,
तो ये तो बताओ तुम हो कौन, कहाँ से आए तुम?
मैं हल्द्वानी से।
हल्द्वानी में आके यहाँ आतंक मचा रहे हो तुम, हमारे बच्चों का नाम बिगाड़ रहे हो।
हाँ तो यहाँ पे लड़ाई करना है मुझे। ये क्रिस मेरे गैंग का बंदा है। यहाँ पे भाई हम लोग यहाँ पे लड़ाई होने वाली है, देखना।
क्रिश गैंग का बंदा है?
हाँ
क्रिश तूने गैंग बदल दी, कब बदली भाई?
बदली गई बताता हूँ यार।
शर्मा रहा है देख रहे <laughs> ये इसने कि मेरे बालों की हंसी उड़ाई ना।
नहीं मैंने कहा ना मैं गुंडी बाकी से बात का बाल इतनी ही बाल काट कर रही है।
दीपाली इसने क्या बोला?
इसने सेम यही बोला।
तो हंसने की बात है क्या?
आज इसको पहली बार ब्लॉग में कैप्चर किया जाएगा।
नहीं नहीं इसको किया है, इसको की
ये देख लो इन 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 लकड़ी को ल, ल, ल,
उसको किया है मैंने बहुत बार, बहुत बार किया है।
दिवाली होता है।
बाय the way ये है दीपाली, ये है चंदा, और ये दो इतने इतने होते थे, इतने इतने ये लोग इतने
इतने अच्छे दोस्त है ना, इतने अच्छे दोस्त। मैं हाइट में
ये ये देखो
इतने होते थे,
बट मैं हाइट में छोटी होता था।
लेकिन ये बड़ी है। मुझे पता है तुम्हारा बर्थडे जुलाई में आता है और और ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई तुम्हारा twenty
ट्वेंटी थ्री
twenty three जुलाई
twenty three. Okay okay थोड़ा डाउट हो सकता है, बट तुम हमारे सामने हुए हो पैदा, मतलब सामने इन the sense मेरे को याद है तुम जब हुए थे।
और अब देखो मेरा नाम क्या, चाइनिका।
मुझे मेरे पास पता है कोनी बाकी बचपन की फोटो है, दिखाऊंगी अब।
ए, ए चल चल देखनी, अभी दिखा, अभी दिखाना है प्लीज प्लीज दिखा यार, मैं कब से सोची थी।
अभी कैसे दिखाऊंगा अब? अभी मम्मी ने रखा है,
आंटी भाभी को बोलना।
मम्मी नहीं है।
और और मुझे ये वाली फोटो भेजना, तुम तुम दोनों की जो साथ वाली फोटो है जो दद्दू ने खींच के दी थी,
हाँ। मेरे एक ही आली है
वो तो यहाँ पे खींची इस कोने में,
ऐसा आली एक यहाँ खींची थी जो आपके यहाँ ऐसे आली, ऐसे आली भी है।
ऐसी वाली, ठीक है वो फोटो भेजना, मैं इसमें लगाऊंगी।
ये तो इतनी क्यूट सी लग रही थी ना।
अब अब तुम चुप रहो, मैं लोग को कुछ बताना चाह रही हूँ। तो ये लोग इतने छोटे छोटे होते थे, मतलब इतने इन the sense बहुत छोटे होते थे। तो उस टाइम पे हमारा नया नया कैमरा आया था, दद्दू की नई नई जॉब लगी थी, तो सारे बच्चों की वो स्कूल पे पढ़ाते थे जॉब लगने से पहले, तो स्कूल के सारे बच्चों की फ़ोटोज़ खींच के उन्होंने उसका फ़ोटोज़ निकाल के सबको भी दिया था। तो इन दोनों की इतनी प्यारी फ़ोटो है, ये लोग जो शौका ड्रेस होती है ना उस पर फोटो है ना, वो भेजना मुझे, मैं लगाऊंगी इस पर, ठीक है ओके।
हाँ ठीक है। हाँ हाँ कैसा
और कैसा पोस्ट था?
कैसा था वो?
था वो?
हाँ पोस्ट दो सेम सेम।
एक ऐसा था।
<laughs>
कैसा था?
हम जब राधा कृष्ण बनाई थी।
लेकिन तब दीपाली थोड़ी बड़ी लंबी लगती थी और चंदा छोटी, अब दीपाली छोटी हो दिख रही है और वो
हाँ ऐसे बट अब
सब बड़े हो रहे हैं। और हम लोग भीग क्यों रहे हैं? मुझे फोटो देखनी है अभी।
अभी मम्मी नहीं आया, मम्मी से बोलना, मम्मी नहीं है ना, मम्मी ने रखा है।
मेरे को पता है कहाँ रखी है वो, वहीं रखी है ना दिया, वहीं
छटपटा रही है,
वही रखी है, वही रखी है, लिखा है क्या?
रखी है।
वही रखी है,
छटपटा रही है।
बहुत तुम्हारे पास बहुत फोटोज होंगी हमारी एल्बम में, बहुत सारी बर्थडे बर्थ गोलू के बर्थडे की ना।
कहाँ? अरे मम्मी ने रखी थी। हाँ कोनी भाई को ऐसे डांस करने वाली है ऐसे करके इतने हंसा आती था।
<laughs> इसको हर मेरे हर बात पे हंसी क्यों आती है?
और ये आपको पता है, आपको पता है दोनों भाई दोनों बहनें ना ऐसे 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 चिपक के बैठे थे इधर पे था, जैसे जैसे दो जुड़वा ही होंगे, इतने इतने दिन से खोए होंगे, जैसे इतना चिपक के बैठे थे दोनों।
और कैसा मुंह बनाया था? <laughs>
मतलब मैं अरे ये तो मीनू भाई है ना, ऐसे ऐसा ना रिएक्शन।
एक दो व्लॉग में तो नहीं आई लोगों का कमेंट आया कि चाइनी का खाएं।
अरे मैं यहाँ हूँ, देखो देखो, और प्यारी हो जाता
चाय निकाल, चाय में निकाल।
यार मुझे भी मेहंदी लगानी है, तेरे मेहंदी देख के लग रहा है मेहंदी है नहीं, कल लाऊंगी।
लगा लेना ठीक है।
और हम भीग क्यों रहे हैं दोस्तों? व्लॉग अपनी जगह भीग क्यों रहे हम लोग? बेवकूफ़ हैं हम लोग यार। तुम एक बात, ये ये आदमी ना कॉफ़ी लेके घूमता है, देखो।
मेरी नहीं है, इसी की कॉफी है ये।
हाँ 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 हाँ, let me let me clear.
इस ये इसकी इसने मेरे प्यास तो मैं अपने लिए पर मुझे प्यास लग रही है, कॉफी पीना है मुझे।
प्यास लग रही तो पानी पियो दोस्त।
लेकिन मुझे कॉफी पीना है, मेरा भी प्यास, मेरी कॉफी की प्यास है मेरी।
और तो ऐसे इसको ब्लैक कॉफ़ी पिलाओ।
तो ऐसा बोल रहा है ये, जिसका घर सबसे नियर होगा वही पिलाएगा।
छी यार, मुझे कोल्ड कॉफी पीनी है।
दूध तो है नहीं हमारे वहाँ,
तो सबसे ज्यादा घर तो तेरे पास है।
तो ये कहता है कि
नहीं ना, दूध लेके आ, इसका सब सामान लेके हम बना देंगे, बट कि गैस भी लेके आना, यहाँ पर महंगा है।
<laughs> ये कॉफ़ी लेके आया, बोलता है कि कॉफ़ी पिलाओ मुझे।
अरे कॉफी तो मैं रोकता, भैया रोको रोको, मैं भी
यार इसको मैंने पहले नहीं देखा यार, ये तो सही प्राणी है यार।
मैंने आपको देखा तो था यार, शादी में नहीं थी आप, डांस कर रही थी।
कहाँ तुम शादी में थे
हाँ
हाँ तो मेरे तो भैया की शादी थी वो।
और तुम गए नहीं? भैया लोग चले गए।
हाँ, नहीं सब चले चले गए, सब चले गए, मेरे पापा भी चले गए, मैं यहीं रुका था।
हाँ तुम्हारा स्कूल कब खुल रहा है?
एक तारीख को, वन जुलाई, हल्द्वानी।
रहते कहाँ तुम? हल्द्वानी? हल्द्वानी में पीना फिर आप कोल्ड कॉफ़ी ना।
अरे नहीं, मुझे अभी पीना है, अभी पीना नहीं।
हाँ आराम से आना, हॉट कहाँ जाना, कोई कैफे जाना है वहाँ पे बड़ा मजा आएगा।
कहाँ बड़ा मजा आएगा।
मेरे को बुला लेना यहाँ ये भी है।
<laughs> तो पता है तुमने मुझे बिंदी दी थी ना, और वो बिंदी मेरी गुम गई थी और मैं इसलिए बिंदी नहीं लगा पाई अपने इवेंट में। बड़ी बिंदी लगाई, छोटी लगानी थी मुझे।
तभी मैंने पहले ही बोला था आपको ले लो इतनी।
मैं इससे बिंदी, मेरे को एक इवेंट में जाना था, मैं इससे बिंदी मांग के ले गई थी और बिंदी खो गई। बताओ, तुमने सच्चे मन से नहीं दी थी बिंदी।
अरे बिंदी छोड़ो, मुझे कॉफी पीनी है। उसको कॉफी पीनी है इस प्राणी को।
एक बार और ईजा।
<laughs> ये कितनी अच्छी चीज कैप्चर हुई है।
<laughs> तो तो तुम बोलती पहले ईजा तुम।
मैं से नहीं होता जो
हाँ तुम ये ये शहर वाले लोग इनसे नहीं होता।
चंदा वाला ही जो सबसे
मुझे नहीं आता। ये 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 ही सबसे अच्छा पोज करती है।
इसको बोलते हैं असली सौका। तुम तो खाली आओ यार।
नकली शौका।
नौका है हम लोग, ये है नौका, ये है सौका।
तू क्या है फिर?
मैं हूँ मैं हूँ
अच्छा, जो असली शौका होता है वो कहता है
अरे असली भाषा तो सीखो यार।
इजा। अब बोल दे, चल बोल दे। इजा इजा
और और
इजा
और, और ये ये तो उसका स्टाइल है ना।
ये क्या होता है?
और और चंदा वो असली शौका तो जो कि वो और कुछ ऐसे टैगलाइंस शौका की जो कॉमन होती है सब में, ईजा के अलावा।
अब क्या होती है यार, मुझे तो पता ही नहीं है।
इजा।
तो अब क्या की शौका हुई है? इनसे पूछो यार थोड़ी देर, ये भी शौका ही है।
ये है, ये नौका है, ये नौका है, नौका, ये सौका।
<laughs> ये नकली है ना, तूने तो कहा। <laughs> उसके बाद बच्चों की रिक्वेस्ट पे मैंने सौरभ को कॉल किया और उनकी बात कराई। इन लोगों ने इतना हल्ला किया कि सौरभ भी बोला ये
<laughs> हल्ला गुल्ला क्यों कर रहे हो यार, हल्ला गुल्ला क्यों कर रहे हो?
अब three to one go चलो।
वन टू थ्री टू क्या क्या
क्या है, अभी हमने सौरभ जोशी बात करी, पता है बहुत मजा आया। ये देखो ये दोनों लड़कियां नहीं है, ये इतना शर्मा रहे थे ना सौरभ जोशी के बाद। ये देखो अभी भी शर्मा रहे।
इतनी एक्साइटमेंट, अब क्या बताऊँ। वीडियो कॉल मुझे इतनी हंसी यार, जब पास होंगे तब तो हम
मुझे मुझे मतलब मैं सोचा था पहले मजाक होगा, फिर ये सच में निकला। मिला दीदी प्रैंक कॉल करी तो नाम से सब सेव कर लिया, अचानक से पता नहीं कौन निकल रहा है। वो लगा मुझे, लेकिन सच में सौरभ जोशी था।
तो तुम्हें पता नहीं है वो सौरभ का वो है एक हम शक्ल है, उसको मैं सौरभ जोशी बना के तुमसे बात करा दिया।
क्या? अरे मुझे नहीं पता था दी सौरभ जोशी का शक्ल का नंबर मुझे मुझे देना, मैं भी बातें करूंगा।
फिर पढ़ाई करो।
ये ना
और अच्छा, तुम्हें क्या हो रहा है, शौक लगा है?
भाई बड़ा मजा आया और बहुत मजा आया।
सौरभ जोशी मेरी फेवरेट, बड़ा मतलब सरप्राइज हो गया था अचानक से जैसे सौरभ जोशी आया।
अच्छा
मेरी बात टाल रहे हो तुम लोग और इतना
हाँ
बोलो बोलो
मजा आया।
हाँ
मैंने पीयूष के बारे में भी बोला, वो जब जोगिंदर भाई बोलते तब हंसी आती है और एकदम ऐसे थे।
हाँ।
आजकल मीम्स बन रहे हैं उनका।
तो कैसे कैसे लगे तुम्हें सौरभ भैया, तुम्हारे अच्छे लगे?
बहुत अच्छे, हम तो उनके बहुत बड़े वाले सब्सक्राइबर हैं, कोनी बा के भी हैं। बट
क्या बात,
मतलब thank you thank you कुछ नहीं कहोगे? इतने दिन से सौरभ जोशी सौरभ जोशी कर रहे थे।
thank you कोनीबा, अरे thank you so much,
मुझे thank you. मैं तो पहली बार आया और पहले दिन ही मुझे वो कर दिया, सौरभ जोशी से मिला दिया।
बड़ा मजा आया वो कर।
वैसे तो मैं मिला हूँ फेस टू फेस।
ओहो, अब तुम रोज आके मेरे पैर छूना, ठीक है? <laughs> अरे हाँ, बड़ों के पैर छूने चाहिए, ठीक है।
अभी छू लेता हूँ, अभी छू अभी छू लेता हूँ।
हाँ तो खुश हो ना तुम लोग?
हाँ हाँ
बड़ा मजा आया।
हो जाओ।
हाँ भी थे, बहुत मजा बड़ा मतलब बड़ा मजा आया।
बड़ा मजा आया, बड़ा मजा
ठीक है ठीक है, फिर जी लो।
और ये कॉफी अभी भी ऐसी है, इसे बनाना है घर जाके।
ठीक है, अब कॉफी की जरूरत क्या है? अब अभी भी प्यास लग रही कॉफी की।
नहीं नहीं अब हो गया,
वो चले गई, अब हो गया। अब सौरभ जोशी से बात, सौरभ जोशी दद्दा से बातें की ने भैया नहीं बोल सकते ना
अब हो गया।
हाँ अच्छा
क्योंकि वो हमसे बड़े हैं, तो हम भैया नहीं बोलेंगे।
भैया बोलने भी आता, दोनों तो एक ही होता है, दद्दा और भैया।
अरे नहीं, हम दद्दा बोलेंगे ना, ज्यादा अच्छा लगेगा हमें भी और उनको भी, ताकि वो बोलेंगे हाँ हमें दद्दा बोल दिया।
वो देखेंगे तुम्हारे यूट्यूब चैनल कहेंगे कि कौन है ये दोनों।
हाँ।
अरे यार बट क्या है मतलब।
Thank you so much दीदी, बहुत मजा आया,
हाँ और
अरे यार
सब दीदी बुलाने के।
तो कोनीवा आप कहाँ गई थे वैसे?
यार
हल्द्वानी में। आपको कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगा।
मैंने आपका ब्लॉग भी देखा, बहुत अच्छा,
सौरभ से बात करते स्टाइल में आ गया, स्टाइल में आ गई देखो। और हाँ
बहुत अच्छा लगा हमें। तो अब आ, क्या बोलूँ उसके आगे, बहुत मज़ा आया और हमने सौरभ जोशी भैया से भी बातें की, बहुत
हम्म
अभी भैया मैं पहुंच गई दीदी।
मज़ा आया। अब यार मैं दादा से बातें की।
चलो चलो, अभी लोगों को लगे सौरभ के नाम पे कंटेंट आ रहा है, इसलिए सौरभ को अब सौरभ की बात नहीं होगी यहाँ, ठीक है?
हाँ और कोनीवा प्लीज़ यार सब लोग सब्सक्राइब कर दो और लाइक कमेंट एंड शेयर
हाँ बस लाइट कम आ रही होगी अभी। हाँ शाम हो गई
और दीदी देखो, जिनमें इनका नाम ना, जिनको समझ नहीं आता ना, जो कान सुन नहीं सकते उनको तो क्या करना है, ये देखो दीदी, इनका नाम यही है, ये दीदी देखो क्या कर रहा है, समझ लो समझ लो, यही नाम है।
जरूर।
कोनी से मारती भी हूँ मैं। यहाँ पे मैंने उस दिन आपको दिखाया था ना डामर के दिन की भाभी के वहाँ चंदलों के घर के यहाँ पानी भर गया। अब भाभी कह रही है कि यहाँ पे नाव बहाओ और नैनीताल घूमने आना। नैनीताल बन गया यहाँ, नैनी नैनीताल की ताल।
सस्ता नैनीताल, सौरभ जोशी भैया को भी बुलाना है यहाँ पे, अरे यहाँ पे बोर्ड पाएंगे, नाम पे लिखेंगे सौरभ।
मैंने इसको तो भूत ही लग गया। सौरभ सौरभ जोशी सौरभ जोशी, चिल कर बेटा, अब जिंदगी में वापस आओ।
अरे भैया मैं मतलब ये उसी में हूँ, Saurabh Joshi, where are you, I am meet you.
यादों के पुराने एल्बम में मिनी पाठक पकड़ो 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 और दिखाऊंगी।
ना बना रही।
और हमेशा की तरह मिनी पाठक से चिपकी हुई koni pathak. गप्पों गप्पों में रात के आठ बज गए हैं। इनकी एल्बम जो है ना, क्योंकि इनके बर्थडे मनाते थे बच्चे लोग के, तो हमारी फ़ोटोज़ वगैरह देख रहे थे हम, वो मैं फ़ोटोज़ लगाऊंगी यहाँ पे। और अब जा रही हूँ मैं घर क्योंकि आठ बज गए हैं। मेरी माँ मेरे को बुला तो नहीं, लेकिन फिर भी जा रही हूँ। भूल गए होंगे वो लोग मुझे, घर नहीं आई तो भूल गए होंगे। नैनीताल में नाव बहा दी है। चलो okay, good night, bye bye. दूध वाली भाभी भी आ गई, अब koni pathak नहीं पहुंची है घर। हेलो जी, ये है दूसरा दिन और कल रात इतनी बारिश हुई है, इतनी सारी बारिश, और उसके बाद आज पूरा दिन बारिश होने को है। अभी लिटरली इतनी बारिश यहाँ कभी नहीं आई। यहाँ पानी नहीं आता है, यहाँ पे पानी आ गया। मैं दिखाती हूँ आपको, यहाँ पूरा पानी आ गया है, टाइल्स की उससे नहीं दिख रहा होगा। और रोड पे देखिए ये, और चंदा लोगों के पूरे बरामदे में पानी आ गया है।
इतना पानी आ रहा है देखिए, पता नहीं क्यों इतनी तेज़ बारिश हो रही है। यहाँ पे ना एक छोटा सा कलमट है जहाँ पानी रुकता है, और अभी देखिए रोड के ऊपर पानी आ गया।
नाती आती रो,
ये बहुत तेज़ बारिश, पूरा भर गया है वो। हाँ
ये नाली यहाँ तक भर गई है।
इतना पानी, इतनी तेज़ क्यों आ रही बारिश यार, लेकिन
क्या करूँ बेटा, बहुत ही बारिश आ गई, बहुत ही जबरदस्त। आज तो अलर्ट बता रखा है।
ऐसा अलर्ट बाप रे। अगले तीन चार घंटे खतरनाक वाला अलर्ट बताया है बारिश का। अभी थोड़ी कम है। इतनी भयंकर बारिश हुई थी ना हमको, मैंने बहुत टाइम बाद देखी इतनी गजब की बारिश, बहुत भयंकर बारिश। और अब लाइट नहीं है, पावर बैंक हम ख़त्म कर चुके हैं ऑलमोस्ट, क्योंकि लाइट नहीं है कल शाम से। और अब मैं ये बुक पढ़ रही हूँ, इसका नाम है मोती, यशोधर मटपाल जी ने लिखी है, जो कि मैं अभी इवेंट में गई थी तो वहाँ से लेके आई थी ना। तो पापा पढ़ चुके हैं ऑलरेडी कहानी है, वो पढ़ के सुना भी चुके हैं। उसके बाद अब ये पढ़ रही हूँ तो ये एक थोड़ी अलग सी फीलिंग है। मैंने Instagram पे भी अपडेट किया था कि मतलब वो सुनी हुई है कहानियाँ और पापा के मुंह से सुनी हुई है, एंड then उनको पढ़ोगे मतलब ये अलग सी फीलिंग, I can't express. हाँ, और बस फ़िलहाल इतना है। मम्मी और मैं दोबारा भीग गए थे क्योंकि वो जो कलमट से पानी आ रहा था ना, मम्मी पूरा उसको क्लीन कर रही थी, क्योंकि अगर वो ओवरफ्लो हो जाता, रोड में फैल जाता, इधर उधर फैल सकता था, घर हमारे घर के जस्ट बगल में है वो, तो उससे प्रॉब्लम हो सकती थी ना। तो उसके बाद मैं खड़ी थी वहाँ पे मम्मी का साथ देने के लिए।
हाँ।
मैं ऐसी मैं ना ऐसी हूँ, मैं कुछ काम नहीं करती लेकिन साथ पूरा देती।
<laughs> साथ पूरा निभाती है, काम नहीं करती।
हाँ, तो हम लोग दोनों ही भीग गए थे। और ये व्लॉग कुछ इंटरेस्टिंग सा, कुछ मसालेदार नहीं हो रहा है, सॉरी उसके लिए, क्योंकि अब क्या करें, मौसम ख़राब है, कल से लगातार बारिश है, घर से आप निकल नहीं सकते, कहीं आप जा नहीं सकते। बट हाँ, एक दो दिन बाद, एक दो दिन नहीं, कल तीस है ना, एक तारीख को बहुत सारे लोगों से मिलाऊंगी आपको।
हम्म।
तो बस फिलहाल के लिए इतना ही। मैं अब बुक पढ़ती हूँ, बहुत हो गया, ठीक है, बाय बाय।